Very good morning to all of you. छात्रों, इंडस्ट्रियल फाइनेंस का जो हम क्लास में जो पढ़ा रहे थे कल, उसमें फंक्शंस ऑफ आईएफसीआई चल रहा था। उसमें आज हम लोग जो चर्चा करेंगे अप्रेजल ऑफ आईएफसीआई परफॉर्मेंस, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम के कार्यों का मूल्यांकन वर्तमान परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखते हुए इस पर हम चर्चा करेंगे। छात्रों, औद्योगिक वित्त निगम ने 1948 में छोटे पैमाने पर ऋण सेवाएं शुरू की और समय के साथ औद्योगिकरण पर जोर होने के कारण इसके ऋणों की मात्रा में काफ़ी वृद्धि हुई। जहां उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में औद्योगिक वित्त निगम ने केवल बत्तीस दशमलव दो करोड़ रुपए की सहायता प्रदान की थी, वहां उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में इसके द्वारा प्रदान की गई सहायता दस हजार तीन सौ करोड़ रुपए तक पहुंच गई। परंतु उन्नीस सौ नब्बे के दशक के उत्तरार्ध से औद्योगिक वित्त निगम द्वारा प्रदान की जाने वाली सहायता में गिरावट हुई है। 2003-4 में इसने केवल एक हजार तीन सौ बानवे करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई। यद्यपि औद्योगिक वित्त निगम निजी क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र तथा सहकारी क्षेत्र सभी को ऋण सहायता प्रदान करता है, तथापि अधिकर अधिकतर सहायता निजी क्षेत्र को प्राप्त हुई है।
वर्ष 2016-17 में औद्योगिक वित्त निगम ने 7,923 करोड़ रुपए की सहायता स्वीकृत की, जबकि संवितरित सहायता तीन हजार तिरानवे करोड़ रुपए थी। पहले से छात्रों, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम की कार्य पद्धति तथा प्रगति के संबंध में काफी मतभेद है। इसके पूंजी कलेवर में विकास तथा औद्योगिक प्रतिष्ठानों को इससे प्राप्त होने वाली वित्तीय सहायता में वृद्धि के आधार पर इसकी प्रगति संतोषजनक बतलाई जाती है, परंतु गहराई में जाने पर स्थिति कुछ भिन्न दिखाई देती है। महालनोबिस समिति ने काफी पहले ही बताया था कि भारतीय औद्योगिक वित्त निगम की नीति में नीति से पूंजी के संकेंद्रण को प्रोत्साहन मिला। निगम पर सामान्यतः निम्नलिखित आरोप लगाए जाते हैं। फर्स्ट, वित्तीय सहायता प्रदान करने में इसकी नीति पक्षपातपूर्ण रही है। इसकी कार्य पद्धति से ऐसा प्रतीत होता है कि इस पर कुछ बड़े व्यापार गृहों का प्रभुत्व रहा है और वे ही इसके साधनों का सर्वाधिक लाभ उठाने में समर्थ रहे हैं। सेकंड, वित्तीय सहायता प्रदान करने में इसने मध्यम तथा लघु आकार के उद्योगों के हितों की उपेक्षा की है और भली भांति विकसित बड़े उद्योगों को अधिक ऋण दिए हैं।
इसने पंचवर्षीय योजनाओं के <clears throat> अंतर्गत औद्योगिक विकास के निर्धारित प्राथमिकता क्रम की अवहेलना कर पूंजीगत माल उत्पादित करने वाले उद्योगों की तुलना में चीनी और वस्त्र उद्योग को भारी मात्रा में वित्त प्रदान किया है। चौथा, निगम पिछड़े क्षेत्रों में औद्योगिक विकास को प्रोत्साहन देने में असफल रहा है। इसने अब तक जितनी वित्तीय सहायता राजस्थान, असम, उड़ीसा, मध्य प्रदेश तथा केरल स्थित औद्योगिक इकाइयों को दी है, उतनी वित्तीय सहायता इसके द्वारा अकेले महाराष्ट्र को देना अनुचित है। इससे क्षेत्रीय असमानताओं को प्रोत्साहन मिल रहा है। पांचवा, निगम ने उन अनेक औद्योगिक प्रतिष्ठानों को भी वित्तीय सहायता दी है जो पूंजी बाजार में प्रत्यक्ष रूप से ऋण प्राप्त करने में असमर्थ थे। छठा,
सैनिटाइजर वही का दिए तो उसका स्प्रे वाला बहुत बढ़िया है।
निगम प्रायः
गैलन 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 खरीद लिए है इसमें डाल
ऋणी औद्योगिक प्रतिष्ठानों पर समुचित नियंत्रण रखने में असमर्थ रहा है।
लिए है जैन के
अनेक ऋणी कंपनियों ने इससे ऋण लेकर न तो क्षमता में वृद्धि की और न ही उत्पादन को बढ़ाया, परंतु निगम ने इनके विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं की। पिछले कुछ वर्षों से औद्योगिक वित्त निगम का निष्पादन अत्यंत असंतोषजनक रहा है। वस्तुतः मार्च 2002 को समाप्त होने वाले वित्तीय वर्ष में निगम को दो हज़ार दो सौ उनचास करोड़ रुपए की आय पर आठ सौ पचासी करोड़ रुपए की हानि हुई। इसी वर्ष में ब्याज से आय यानी एक हज़ार नौ सौ छिहत्तर करोड़ रुपये, ब्याज पर व्यय दो हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपये से कम थी, जिससे निगम के बिजनेस मूलाधार पर ही प्रश्न चिन्ह लगाए जाने लगे। इतना ही नहीं, निवल नॉन परफॉर्मिंग परिसंपत्तियों जिस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स का निवल ऋण से अनुपात 31 मार्च 2005 को 28 प्रतिशत तक पहुँच गया। हालाँकि इस स्थिति में 2005-6 में सुधार हुआ और 31 मार्च 2006 को यह अनुपात नौ दशमलव एक प्रतिशत हो गया। परंतु निगम की पूंजी से जोखिम भारित परिसंपत्ति अनुपात जो 31 मार्च 2005 को माइनस तेईस दशमलव चार प्रतिशत था, उसमें और गिरावट हुई तथा 31 मार्च 2006 को माइनस सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत हो गया। 31 मार्च 2004 को समाप्त होने वाले वर्ष में परिचालन लाभ का औसत कार्यशील फंड से अनुपात माइनस वन पॉइंट नाइन प्रतिशत तक गिर गया, जिसका अर्थ यह है था कि औद्योगिक वित्त निगम को परिचालन हानियों, हानियाँ हो रही थी। हालाँकि उसके बाद इस अनुपात में सुधार हुआ तथा मार्च 2006 के अंत में बढ़कर छः दशमलव सात प्रतिशत तथा मार्च 2007 के अंत में दस पॉइंट दो प्रतिशत तक पहुँच गया। ये सब तथ्य औद्योगिक वित्त निगम की खराब हालत को स्पष्ट करते हैं। वस्तुतः उन्नीस सौ छियानवे संतानवे के बाद से औद्योगिक वित्त निगम द्वारा लगातार कम होती हुई सहायता के कारण अब इसके अस्तित्व को प्रासंगिकता पर प्रश्न चिन्ह लग गया है। इस तरह से निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं कि आज के वर्तमान परिप्रेक्ष्य में औद्योगिक वित्त निगम इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉरपोरेशन प्रायः रुग्ण अवस्था में है, चूँकि लेकिन चूँकि सिलेबस में पढ़ना है इसलिए इसकी भी चर्चा परिचर्चा होनी चाहिए। और ख़ास तौर पर बिहार के संदर्भ में देखेंगे तो बिहार के संदर्भ में परफॉर्मेंस शुरू से ही उपेक्षित रहा और आज भी इसका जो परफॉर्मेंस है वह पूर्णतः असंतोषजनक, निराशाजनक है। वैसे राष्ट्रीय स्तर पर भी जो तालिका, जो भी फिगर आपको दिया गया वह स्पष्ट हो गया होगा कि इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्थिति संतोषजनक नहीं है और वर्तमान समय में भी यह रुग्ण की स्थिति में है, लेकिन इसकी जो श्री गणेश शुरुआत जो किया गया था और जो इसके आवश्यकताएं थी और जो इसके साधन थे, उसको ध्यान में रखते हुए जो उद्देश्य को लेकर किया गया वह उद्देश्य सफल नहीं हुआ। कारण जो भी हो, कुछ कारण पीछे के क्लास में दर्शाए भी गए हैं, लेकिन कारण जो भी हो, उस कारण के फलस्वरूप इसके विकल्प में बैंकिंग सेक्टर बहुत सारे एजेंसियां हैं जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, फाइनेंशियल असिस्टेंट के रूप में वो काम करती है, लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इसका मूल्यांकन के रूप में कह सकते हैं इसका कार्य संतोषजनक नहीं है। धन्यवाद।